Hello students, welcome to my channel. बच्चों, आज की इस वीडियो में हम करेंगे हमारी यूनिट सेकंड thermodynamics. बच्चों, इस यूनिट में हम पढ़ेंगे thermodynamics के बारे में। देखो, थर्म का मतलब क्या होता है? थर्म का मतलब होता है हीट, ठीक है। थर्मो का मतलब क्या होता है? थर्मो का मतलब होता है हीट और डायनामिक्स का मतलब होता है ट्रांसफर, ठीक है। तो हम इस यूनिट में क्या पढ़ेंगे? हम इस यूनिट में पढ़ेंगे transfer of heat, transformation of heat, ठीक है। जैसे हम हीट को कन्वर्ट कर सकते हैं मैकेनिकल एनर्जी में, केमिकल एनर्जी में, ठीक है, और इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो हम इसमें वही ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ेंगे कि thermodynamics क्या होता है। तो देखिए, thermodynamics was meant to deal with the transformation of heat energy into chemical work and vice versa. Vice versa का क्या मतलब हुआ? अगर हम हीट एनर्जी को मैकेनिकल वर्क में चेंज कर सकते हैं तो मैकेनिकल वर्क को भी हीट में चेंज कर सकते हैं, मतलब ट्रांसफर कर सकते हैं, चेंज नहीं ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं हम उसकी, ठीक है। और हीट को हम किसके अंदर, जो हीट एनर्जी है into other forms of energy such as mechanical energy, electrical energy और केमिकल एनर्जी में भी हम उसको ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे thermodynamics. thermodynamics मतलब क्या होगा? ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ हीट, ठीक है। ट्रांसफर, ट्रांसफर करेंगे हम किसका? हीट का ट्रांसफर करेंगे तो हम उसको क्या बोलेंगे? हम इसको बोलेंगे thermodynamics, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे थर्मोडायनेमिक सिस्टम के बारे में। बच्चों, a portion of the universe selected form for selected for some investigation. Investigation करने के लिए हमने universe का कुछ भाग सिलेक्ट कर रखा है, ठीक है। और, और हम स्टडी करते हैं उसको thermodynamics पॉइंट ऑफ व्यू थे, व्यू से। मतलब हम क्या करेंगे, कोई भी पोर्शन है उसको हम thermodynamics पॉइंट ऑफ व्यू से उसको क्या कर रहे हैं, हम उसको स्टडी कर रहे हैं, तो हम उसको क्या बोलेंगे? हम उसको थर्मोडायनेमिक सिस्टम बोलेंगे। मतलब इसने क्या बोला, पॉइंट ऑफ व्यू का यहाँ पे इसका क्या मतलब है? जैसे हमने कोई बॉक्स लिया, हम उसको किस नजरिए से देख रहे हैं, ठीक है। जैसे हमने उसको isolated लिया है या हमने उसको कैसा बॉक्स लिया है, किस चीज का बना हुआ है वो बॉक्स, उस हिसाब से देखेंगे। फिर उसके बाहर का टेम्परेचर देखेंगे, उसके अंदर का टेम्परेचर देखेंगे, ठीक है। हम उसको किस पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, हम उसमें ये नहीं देख रहे कि उसके अंदर कुछ नंबर ऑफ पार्टिकल्स ट्रांसफर हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, बट हम उसको किस पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि उसमें हीट का ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो बच्चों, आज हम thermodynamics का क्या करेंगे, बेसिक समझेंगे। देखो, थर्मोडायनेमिक सिस्टम, इसने बोला ना कि कुछ हम पोर्शन लेंगे जिसको हम स्टडी करेंगे। जैसे आप सपोज करो आपके पास एक बॉक्स है, ओके, ये आपके पास एक बॉक्स है, आप इसको सपोज कीजिए ये कोई रूम है भाई, ठीक है। क्या है ये कोई रूम है आपके पास, ठीक है। इस रूम के अंदर जैसे आप बैठे हुए हैं, आपके मम्मी पापा बैठे हुए हैं, या आप मानो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कोई टीचर है, ठीक है। इस रूम के अंदर टीचर है और स्टूडेंट्स है, इस रूम के अंदर टीचर्स है और बहुत सारे क्या है स्टूडेंट्स है। तो इस रूम के अंदर क्या हो रहा है? इस रूम के अंदर ट्रांसफ़र हो रहा है किसका? नॉलेज का ट्रांसफ़र हो रहा है। टीचर स्टूडेंट्स को क्या दे रहा है? टीचर दे रहा है स्टूडेंट्स को नॉलेज दे रहा है, ठीक है? और कुछ बात स्टूडेंट्स को ऐसी पति होती, पता होती है जिससे टीचर को भी कुछ नॉलेज मिल जाती है। मतलब हमारे पास क्या हो रहा है कि इस रूम के अंदर क्या हो रहा है? ट्रांसफ़र हो रहा है किसका? नॉलेज का इसके अंदर ट्रांसफ़र हो रहा है। सिस्टम के अंदर क्या हो रहा है? नॉलेज का ट्रांसफ़र हो रहा है। और आप ये मान लीजिए क्या ये सील है बिल्कुल। ये चीज़ क्या है? बिल्कुल सील है, यहाँ से ना कोई चीज़ अंदर आ सकती है और ना ही कोई चीज़ बाहर जा सकती है। ओके आपने सपोज़ किया, ठीक है? तो ये हमारा क्या हो गया? ये हमारा thermodynamic system हो गया। ये हमारे पास क्या हो गया? ये हमारे पास हो गया हमारा thermodynamic system या नॉर्मली इसको सिस्टम भी बोल सकते हैं। अब आप देखिए, आप किसी रूम के अंदर बैठे हुए, आपके चारों तरफ़ पेड़ पौधे है, कोई घर है आपके आसपास या कोई बिल्डिंग्स है, ठीक है? तो वो आपकी क्या होती है? वो आपकी सराउंडिंग्स होती है। वो आपकी क्या होती है? वो आपकी सराउंडिंग होती है, जो आपके सिस्टम के चारों तरफ़ होती है, वो आपके पास क्या होती है? सराउंडिंग होती है। ठीक है, ये रूम हुआ, रूम को हम एज अ सिस्टम लेके चल रहे हैं। ठीक है, इसको हम सिस्टम लेके चल रहे हैं और जो इसके साइड का जो ये पोर्शन है मतलब जो आपके साइड में जो आप देखते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं सराउंडिंग। उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं सराउंडिंग। ठीक है, और सिस्टम प्लस सराउंडिंग क्या होता है? सिस्टम प्लस सराउंडिंग हमारे पास क्या होता है? हमारा होता है universe. सिस्टम प्लस सराउंडिंग हमारे पास हमारा क्या आता है? universe आता है। तो आपको सिस्टम, सराउंडिंग और universe के बारे में पता चल गया होगा। ये जो हमारा बेसिक है thermodynamics का जो पता होना चाहिए, इसके बाद में हम हमारे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उसको कर सकते हैं। डेफिनेशन आ जाती है इनकी एक एक दो दो मार्क्स के अंदर। ओके, तो यहाँ पे देखिए इसने क्या बोला, यहाँ तक तो आपने पढ़ लिया था, ठीक है। It is essential macro macroscopic one, ये मैक्रोस्कोपिक सिस्टम है, ठीक है। The portion of the universe other than the system, इसने क्या बोला, जो पोर्शन है universe का जिसके अंदर सिस्टम कंसीडर नहीं करेंगे हम तो वो सराउंडिंग हो जाएगी। इसका मतलब क्या हो गया, सिस्टम प्लस सराउंडिंग universe हो गया, और universe माइनस सराउंडिंग क्या हो जाएगा, हमारे पास सिस्टम आ जाएगा। अगर हम universe माइनस सराउंडिंग करेंगे, माइनस का क्या मतलब है, उसको हम छोड़ रहे हैं बस, ठीक है। हमने universe में से सराउंडिंग को एक्सेप्ट नहीं किया तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास आ जाएगा हमारा सिस्टम, हमारे पास आ जाता है। तो सिस्टम, सराउंडिंग और universe का मतलब आपको पता चल गया होगा। अब हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ सिस्टम के बारे में। बच्चों सिस्टम के हमारे पास थ्री टाइप्स होते हैं। एक होता है हमारे पास ओपन सिस्टम, एक हमारे पास क्या होता है, एक हमारे पास होता है क्लोज्ड सिस्टम, और एक हमारे पास क्या होता है isolated सिस्टम। तो थ्री सिस्टम्स के बारे में हम पढ़ेंगे। यहाँ पे देखो आप, एक हमारे पास क्या होगा ओपन सिस्टम। ओपन का मतलब आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा ओपन सिस्टम के अंदर क्या क्या होगा। आप सपोज कीजिए आपके पास एक कंटेनर है, इस कंटेनर के अंदर बहुत सारे गैस मॉलिक्यूल्स है, बहुत सारे पार्टिकल्स है, ओके।
इसके अंदर क्या है? इसके अंदर पार्टिकल्स है। तो इस ओपन सिस्टम के अंदर बच्चों क्या हो सकता है? आप खुद बताइए क्या हो सकता है। इसमें दो चीजें हो सकती है, एक तो ट्रांसफर हो सकता है हीट का, एक ट्रांसफर हो सकता है नंबर ऑफ पार्टिकल्स का। ओके, हमने स्पो-, हम क्या कर रहे हैं, इसमें से क्या होगी, जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स होंगे या तो बाहर आ जा सकते हैं या बाहर से अंदर आ सकते हैं। क्या नंबर ऑफ पार्टिकल्स, मतलब इसमें क्या हो सकता है, ओपन सिस्टम में ट्रांसफर हो सकता है पार्टिकल्स का। पार्टिकल्स का क्या बोले हम, मैटर्स बोलते हैं। तो ओपन सिस्टम में क्या होगा, ट्रांसफर हो सकता है, ट्रांसफर हो सकता है मैटर का, और ट्रांसफर किसका हो सकता है, हीट का भी ट्रांसफर हो सकता है। ठीक है, हीट का एक्सचेंज भी हो सकता है और मैटर का एक्सचेंज भी हो सकता है। तो हम ओपन सिस्टम को क्या बोल सकते हैं कि वो ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर हीट और मैटर दोनों का ट्रांसफर होता है। ओके, अब सपोज कीजिए आप लोग क्लोज्ड सिस्टम, हमने क्लोज्ड सिस्टम को सपोज किया, जैसे ये बॉक्स है, इसको क्लोज सिस्टम लेके चलेंगे हम। इसके अंदर क्या है भाई, इसके अंदर भी नंबर ऑफ पार्टिकल्स है। अब देखो बच्चों, ये क्लोज्ड सिस्टम है तो ये नंबर ऑफ पार्टिकल्स इसके अंदर है। तो क्लोज सिस्टम में ये होगा कि एक्सचेंज जो होगा मैटर का वो नहीं होगा, no exchange of matter, exchange नहीं होगा मैटर का। बट हीट का क्या हो सकता है, हीट तो ट्रांसफर हो सकती है। जो हीट होगी, जो एनर्जी होगी, वो क्या होगी भाई, वो तो ट्रांसफर होगी इसके अंदर। ठीक है, वो क्या होगी, वो तो ट्रांसफर होगी। जैसे ये हमारे पास बॉक्स है, हमने मान लिया, इसको हमने क्या रख दिया भाई, इसको हमने गैस के ऊपर रख दिया, ठीक है, जिसमें हमारे पास क्या होगी, हीट हो जाएगी। तो जैसे इसके अंदर क्या हो जाएगा, इसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा अकॉर्डिंग टू जिस हिसाब से ये है। ठीक है, तो इसका जो टेम्परेचर होगा, जो इसकी एनर्जी होगी, उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर आएगा ट्रांसफर, ट्रांसफर नहीं सॉरी, उसके अंदर चेंज आ जाएगा। मतलब हीट का क्या ट्रांसफॉर्मेशन भी यहाँ पे हो सकता है। ओपन और क्लोज में आपको डिफरेंस पता चल गया होगा। उसके बाद में आता है isolated सिस्टम। isolated सिस्टम में क्या होगा, isolated सिस्टम में ये होता है कि भाई नंबर ऑफ पार्टिकल्स है जो अंदर वो एज इट इज रहेंगे। ठीक है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स जैसे हैं वैसे के वैसे ही रहेंगे। ठीक है, बट देखो isolated बोल दिया इसने। अब देखो इसके बाहर भाई हीट है, इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोल्ड है, इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब गर्मी है सर्दी है। isolated सिस्टम के अंदर क्या होता है कि जो उसका हीट है, मतलब जो उसका टेम्परेचर है, उसके ऊपर उसमें कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, जैसा है वो as it is as it is रहेगा। ओके, तो देखिए when a system can exchange both energy and matter with its surrounding, उसको क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे ओपन सिस्टम। ठीक है, if it can change only energy but not the matter, उसको हम क्लोज सिस्टम बोल देंगे। ठीक है, a system which neither exchange energy nor matter with its surrounding, उसको हम एन isolated सिस्टम बोल देंगे। बच्चों तो ये हमारा बेसिक था जिसके अंदर हमने किसके बारे में, systems, open system, close system और isolated सिस्टम और आपके सराउंडिंग और universe के बारे में पढ़ा है।
ठीक है तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसके नेक्स्ट टॉपिक करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अगर कुछ भी डाउट हो तो इस संडे को हम डाउट सेशन रख लेंगे हमारा। ठीक है, मैथ्स की बुक भी शुरू करते हैं हम, करेंगे एक दो दिन में करते हैं मैथ्स भी शुरू। ठीक है, और अगर नहीं हो तो चैनल पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thanks for watching.